validity क्या होती है, Reliability क्या होती है, ऑब्जेक्टिविटी क्या होती है। दोस्तों आपने इससे रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी, मैंने भी चैनल पर पहले इन टॉपिक्स पर ऑलरेडी वीडियो बना चुकी हैं, लेकिन उसके बाद भी काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के मैसेज आ रहे थे और कमेंट्स भी आ रहे थे कि ये टॉपिक अभी तक क्लियर नहीं हुआ, उनको रियली में ये समझ नहीं आ रहा या एग्जाम्पल के साथ उनको ये क्लियर नहीं हो पा रहा कि रियलिटी में validity क्या होती है, उसको हम एग्जाम्पल के थ्रू कैसे समझ सकते हैं, Reliability क्या होती है, इनके बीच में क्या डिफरेंस होता है। तो आज की इस क्लास में हम validity, Reliability, ऑब्जेक्टिविटी, नॉर्म्स, इन चारों टॉपिक्स को एक साथ कंफर्म करेंगे, पूरा क्लियर करेंगे। आज के जो मेरे नोट्स रहेंगे ये बिल्कुल अपडेटेड रहेंगे। नोट्स में मैं डायग्राम के साथ, लेटेस्ट एग्जाम्पल्स के साथ, रियल लाइफ से जुड़े हुए एग्जाम्पल मैं आपके साथ शेयर करूंगी, जिसके बाद आपका कोई भी डाउट नहीं रहेगा। बस शर्त यही है कि आप इस पूरी वीडियो को लास्ट तक देखेंगे और बिना स्किप करे देखेंगे। मैं यहाँ पर आपको एक बात बता देना चाहती हूँ क्लियरली, b.Ed 2nd year के एग्ज़ाम में मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, इनमें से एक question long answer type question में आपका पक्का आएगा। 99% चांस है कि इनमें से आपका लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आएगा। तो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आपका नॉर्मली 8 नंबर का आता है, 8 मार्क्स का आता है, लेकिन अगर जिस तरीके से सिचुएशन है कोविड की और पैटर्न लास्ट ईयर वाला रहता है तो अब आपका 12 मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। तो यहाँ पर इस वीडियो में आपके 12 से 15 मार्क्स पक्के हो जाएंगे। तो सिर्फ शर्त यही है कि आप पूरी वीडियो को देखिएगा, इस बिना स्किप करे देखिएगा और ध्यान से समझिएगा। तो ज़्यादा समय न लेते हुए शुरू करेंगे आज की इस वीडियो। तो दोस्तों अगर आप Assessment for learning का पेपर देखते हैं, आपके ये टॉपिक्स आपको दिखेंगे, ठीक है। सबसे पहले हम इन टॉपिक का बेस समझते हैं। बेस क्या है? Quality of a good tools and methods of educational measurements. आपके टेस्ट होते हैं, आपके एग्जाम्स होते हैं, ठीक है। आपकी एजुकेशनल क्वालिटीज़ को मेज़र करने के लिए जिन भी टूल्स का इस्तेमाल किया जा रहा है, डिवाइस का यूज़ किया जा रहा है या मेथड का यूज़ किया जा रहा है, उनकी क्या-क्या खासियत होनी चाहिए, उनमें क्या-क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए, वो बात यहाँ पर करी जाती है। लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि मेजरमेंट क्या होता है, इवेल्युएशन क्या होता है। अब यहाँ पर हम बात करेंगे कि जिस भी मेथड से, जिस भी टूल्स से, जिस भी डिवाइस से, जिस भी मशीन से हम किसी भी क्वालिटी को मेज़र कर रहे हैं, उसमें क्या-क्या गुण होने चाहिए। तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि किसी भी टेस्ट में, किसी भी डिवाइस में, टूल में ये गुण होने चाहिए, तभी हम कहेंगे कि हाँ आपका टेस्ट बहुत अच्छे से हो रहा है। कौन-कौन से गुण? सबसे पहले आता है validity, उसके बाद reliability, objectivity, norms, comprehensiveness and practicability. अब इसमें से हम केवल और केवल 4 करेंगे स्टार्टिंग की। क्यों? क्योंकि आपके सिलेबस में यही 4 है, इन्हीं में से ही आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये दो आपके सिलेबस में नहीं है, इनसे आपके क्वेश्चन नहीं आएंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं validity की, वैधता की, ठीक है। अगर आप इसका डेफिनेशन देखेंगे तो देख सकते हैं, बेस्ट टूल्स और method should be able to measure that traits या quality for which it is being used. मतलब कोई भी टेस्ट हो या कोई भी मेथड हो या कोई भी डिवाइस हो सकता है जिससे आप मेज़र कर रहे हैं क्वालिटी को, तो जब वो डिवाइस उसी क्वालिटी को मेज़र कर रहा है जिस क्वालिटी को मेज़र करने के लिए वो बनाया गया है, तो हम कहते हैं हाँ ये डिवाइस जो है वैलिड है, वैध है। इसको इजी वे में समझते हैं। आपका कोई टेस्ट लिया जा रहा है, उस टेस्ट को लेने के पीछे कुछ ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, कुछ उद्देश्य होते हैं कि हाँ आपकी इंटेलिजेंसी को मेज़र करना है, या आपकी मेमोरी पावर को मेज़र करना है, या आपकी अंडरस्टैंडिंग को मेज़र करना है, कौन सी क्वालिटी को मेज़र करना है। अगर वो टेस्ट आपकी उसी क्वालिटी को मेज़र कर रहा है जिस क्वालिटी को मेज़र करने के लिए वो बनाया गया है, तब वो टेस्ट वैलिड कहलाता है। और अगर वो टेस्ट आपकी उन क्वालिटी को मेज़र नहीं कर पा रहा है जिसके लिए वो बनाया गया है, तो वो टेस्ट इनवैलिड कहलाता है। ठीक है, इसका डायग्राम आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये यहाँ पर बीच में ये हमारा उद्देश्य है, एम है, टारगेट है। हमने टेस्ट बनाया या हमने एक मेथड अपनाया, तरीका अपनाया, आ, हमने उसका एक उद्देश्य ले लिया। एग्जाम्पल लेते हैं कि हमने एक क्लास टेस्ट लिया और क्लास टेस्ट लेने के पीछे हमारा उद्देश्य ये था कि हम बच्चों की अंडरस्टैंडिंग पावर को समझना चाहते हैं। हम ये समझना चाहते हैं कि बच्चे ने इस टॉपिक के बारे में कितना अंडरस्टैंड किया, याद किया, ये हमें नहीं मेज़र करना है। हमें ये मेज़र करना है कि क्या बच्चा इस टॉपिक के बारे में समझ पाया या नहीं। हम उसका एक टेस्ट बनाया और बच्चे को दे दिया। तो अगर वो टेस्ट बच्चे की अंडरस्टैंडिंग पावर को मेज़र कर पा रहा है तो हम कहेंगे टेस्ट वैलिड है, और अगर ऐसा नहीं कर पा रहा है तो हम कहेंगे टेस्ट इनवैलिड है। बच्चों की, जैसे मैं एग्जांपल बताऊं तो बच्चों की अगर हमें अंडरस्टैंडिंग को समझना है तो हम किस तरीके के क्वेश्चंस उसमें रखेंगे। हम एग्जाम्पल से रिलेटेड क्वेश्चंस रख सकते हैं, हम प्रैक्टिकल क्वेश्चंस रख सकते हैं, या हम मेनली डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चंस रखेंगे। आपके b.ed में डिस्क्रिप्टिव सब्जेक्टिव क्वेश्चंस आते हैं ताकि आपकी अंडरस्टैंडिंग को समझ सके, आपके पॉइंट ऑफ व्यू को जान सके, ये समझ सके कि आपने टॉपिक को समझा कि नहीं समझा। अगर यहीं पर ही हमें बच्चों की अंडरस्टैंडिंग को मेज़र करना है लेकिन हमने उसमें सारे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस दे दिए, जैसे true false, fill in the blanks, right wrong, इस तरीके के क्वेश्चन सारे दे दिए, तब हमारा टेस्ट इनवैलिड कहलाएगा। क्यों? क्योंकि ट्रू फॉल्स हो, आपका वन वर्ड्स हो, फिल इन द ब्लैंक्स हो, ये सारे सिर्फ और सिर्फ आपकी मेमोरी पर बेस्ड होते हैं। बच्चे को टॉपिक ना भी समझ में आए तो भी वो उस चीज़ को रटकर आपका टेस्ट पास कर सकता है। बच्चे ने टॉपिक पता ही नहीं इस टॉपिक में क्या कहा जा रहा है, उसने तो बस एक पेज रट लिया और आपका टेस्ट पास करके हंड्रेड मार्क्स ले आए, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो टेस्ट जो है वैलिड है, इसका मतलब टेस्ट इनवैलिड है। हमने तो अंडरस्टैंडिंग क्वालिटी को मेज़र करना था लेकिन वो नहीं कर पा रहा है। तो validity क्या हुई? जिस क्वालिटी को मेज़र करने के लिए कोई टेस्ट बनाया जा रहा है या कोई तरीका अपनाया जा रहा है या किसी डिवाइस या मशीन का यूज़ किया जा रहा है, तो अगर वो उसी क्वालिटी को मेज़र करता है तो test invalid, sorry test valid है, और अगर नहीं कर पा रहा है तो टेस्ट इनवैलिड है। यहाँ पर ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। एक एग्जाम्पल और लेते हैं। आपके टीईटी के एग्जाम्स होते हैं, टेट के एग्जाम्स, सी टेट, यूपी टेट, उनका एम्स क्या होता है? उनका एम ये होता है कि टीचर के एलिजिबिलिटी टेस्ट को हमें चेक करना है, हमें ये चेक करना है कि सामने वाला व्यक्ति टीचर बनने लायक है कि नहीं है।
ये टीचर्स बनने की एलिजिबिलिटी रखता है कि नहीं रखता है। तो आपके टेट के एग्जाम में जितने भी क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं वो उसी पर ही बेस्ड होते हैं जिसमें कि टीचिंग एप्टीट्यूड झलकना होता है, ठीक है। उस क्वेश्चंस के थ्रू आपका टीचिंग बिहेवियर देखा जाता है, ये देखा जाता है कि आपका बिहेवियर किस तरीके से है, आप क्लास में बच्चों के साथ डील कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे, ठीक है, आपका टीचिंग एप्टीट्यूड कैसा है, तो उसी पर ही बेस्ड सारे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। तो हम कहेंगे कि हाँ टेस्ट वैलिड है। इसी का ही अपोजिट, अगर चेक तो हमें ये करना है कि आप टीचर बनने लायक हैं या नहीं है, और आपसे क्वेश्चन कैसे पूछे जा रहे हैं, अजीब व गरीब कोई और कंटेंट से रिलेटेड क्वेश्चन नहीं पूछे जा रहे हैं आपके, तो कहेंगे टेस्ट इनवैलिड है। टीचर बनने की एलिजिबिलिटी को चेक करना था, लेकिन यहाँ तो आपसे सिर्फ और सिर्फ जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। जनरल नॉलेज और टीचिंग एप्टीट्यूड का कोई कनेक्शन नहीं है। यही रीज़न है कि आपके टेट के एग्जाम्स में जनरल नॉलेज से रिलेटेड क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर validity क्या हुई कि जिस क्वालिटी को मेज़र करने के लिए कोई टेस्ट बनाया जाए, अगर वो उसी क्वालिटी को मेज़र करता है तो टेस्ट वैलिड है, और अगर ऐसा नहीं करता है तो टेस्ट इनवैलिड है। चलिए ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। आगे चलते हैं। नेक्स्ट, टाइप्स ऑफ validity, वैधता के प्रकार। अब यहाँ पर आपको बुक में बहुत सारे टाइप्स दिखेंगे। तो पहली तो बात मैं एक ये क्लियर कर देती हूँ, यहाँ पर टाइप्स के जो आपके टाइप्स हैं इनको ज़्यादा डिटेल में समझने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा थोड़ा बेसिक्स हम ब्रीफ में समझेंगे तो उसी में ही हमारा काम हो जाएगा। क्या है, आप टाइप्स देख सकते हैं। सबसे पहले आपका आता है कंटेंट validity, यानी कि जो आपका टेस्ट में कंटेंट है, जो क्वेश्चन आंसर है, जो भी आपने पूछा हुआ है, ठीक है, तो उससे रिलेटेड validity है ये आपकी। इसके बाद सेकंड आ जाता है क्राइटेरिया से रिलेटेड, यानी कि जो आपके मानदंड होते हैं, क्राइटेरिया होते हैं, उससे रिलेटेड validity. अब सबसे पहले कंटेंट validity के ही कुछ और सब टाइप्स हैं। पहला है फेस validity, मतलब चेहरे की वैधता। फेस validity नाम से पता चल रहा है कि टेस्ट को देखने से ही हमें पता चल जाए कि टेस्ट वैलिड है कि नहीं है, ठीक है। यहाँ पर आप डेफिनेशन देख सकते हैं, whether or not your test measures what is supposed to measure, ठीक है। मतलब क्या है, हमें टेस्ट देखने से पता चल रहा है कि हाँ हमने टेस्ट देखा, हमारे हाथ में कोई टेस्ट पेपर आया, ठीक है, टेस्ट देखने से हमें लगा कि हाँ सही है, ये ये इस क्वालिटी को मेजर कर सकता है जिसके लिए बनाया गया, तो ये कहलाती है फेस validity, ठीक है, कि देखने से, टेस्ट को देखने मात्र से हमें पता चल रहा है कि हाँ ये इस क्वालिटी को मेजर कर लेगा, ठीक है। अगर हमने देखने में ही हमें पता चल गया कि ये तो उस क्वालिटी को मेजर ही नहीं कर सकता, आपने इसमें कंटेंट ही गलत डाला है, तो वो कहेंगे कि फेसली आप इनवैलिड हैं या ये फेसली टेस्ट जो है इनवैलिड है। तो फेस validity क्या हुई कि देखने मात्र से हमें पता चल जाए कि टेस्ट वैलिड है या नहीं।
इसके बाद आता है लॉजिकल validity, यानी कि तार्किक वैधता। लॉजिकल validity क्या है? अगर आपके टेस्ट में लॉजिक बेस्ड क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है, आपके टेस्ट में कोई ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए जहां पर कुछ लॉजिक लगाना पड़े, कुछ माइंड लगाना पड़े, तब हम कहेंगे कि लॉजिक के अकॉर्डिंग ये टेस्ट वैलिड है, ये टेस्ट लॉजिकल है, ठीक है। अगर उसमें कोई भी क्वेश्चन ऐसा नहीं है जिसमें कि कुछ लॉजिक लग रहा हो, कुछ माइंड लग रहा हो, तो हम कहेंगे टेस्ट जो है इलॉजिकल है या लॉजिकली वैलिड नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट आता है सैम्पलिंग validity. सैम्पलिंग validity क्या होती है, इसका एक एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए कोई रिसर्च करनी है, ठीक है, अभी जैसे कोरोना ही आया, कोरोना के लिए वैक्सीन बनी, कोविड वैक्सीन, ठीक है, कोविड वैक्सीन की रिसर्च हुई, खोज हुई, ठीक है, एक एंटीडोट बनाया गया, एक वैक्सीन बनाई गई। अब उस वैक्सीन को का पहले ट्रायल चला, ठीक है, ट्रायल में क्या होता है कि कुछ सैंपल्स ले लिए जाते हैं, कुछ रैंडमली प्यूपल्स ले लिए जाते हैं, उन पे उस वैक्सीन को ट्राई करके देखा जाता है, ठीक है, पहले कुछ सैंपल्स पर ट्राई करके देखा जाता है। अगर उसका रिजल्ट अच्छा आता है, बेस्ट आता है, उसको हम जनरलाइज कर देते हैं, उसको कहते हैं कि हाँ ये वैक्सीन जो है बिल्कुल सही है, इसको अब हम सभी पर यूज़ कर सकते हैं। ऐसा तो नहीं कि शुरू में ही हमने सब पे यूज़ कर दिया डायरेक्ट, नहीं, पहले हम थोड़ा सा सैंपल लेते हैं, यानी कि कुछ लोग लेते हैं और उन पर ही वो चीज़ अप्लाई करके देखते हैं। अगर कुछ लोगों पर वो अप्लाई हो रही है तो मतलब सब पे अप्लाई हो पाएगी। यहाँ पर आप इसका एग्जाम्पल देख सकते हैं, सैम्पलिंग validity का एग्जाम्पल है ये आपका, ठीक है, किसका है ये आपका सैम्पलिंग validity, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जब भी हम कुछ रिसर्च करते हैं, कुछ काम रिसर्च कर रहे हैं, खोज कर रहे हैं, तब हम हर चीज़ को पूरी पॉपुलेशन पर डायरेक्टली अप्लाई नहीं कर सकते। हम क्या करते हैं, उस पॉपुलेशन से कुछ लोग ले लिए रैंडमली। यहाँ पर मान लीजिए बीस लोग हैं, बीस के बीस पर हमें अप्लाई नहीं करना, उनमें से कोई भी चार पर्सन हमने ले लिए, ठीक है, उन चार पर्सन पर वो अपना रिसर्च करके देखेंगे, ट्रायल करके देखेंगे, अगर इन पर वो टेस्ट पास हो गया, ठीक है, रिजल्ट अच्छा आया, तब हम उसको सब पे अप्लाई कर देंगे। तो ये कहलाती है सैम्पलिंग validity, ठीक है। सैम्पलिंग validity अगर मैं थोड़ा सा इसको शॉर्ट में बताऊं या ब्रीफ में बताने की कोशिश करूं, सैम्पलिंग validity जब कहलाएगी कि हमने चार लोगों पर कुछ टेस्ट अप्लाई किया और वो टेस्ट सभी पर अप्लाई हो रहा है, तो सैम्पलिंग validity है, वैलिड है टेस्ट। और अगर हमने चार लोगों पर अप्लाई करके देखा तब तो सही था, रिजल्ट अच्छा आ रहा था, लेकिन जैसा ही हमने पूरी पॉपुलेशन पर अप्लाई करा रिजल्ट अच्छा नहीं आया, तो हम ये कहेंगे कि ये सैम्पलिंग इनवैलिड है या सैम्पलिंग validity नहीं है। जैसे अगर वैक्सीन का एग्जाम्पल लें, वैक्सीन में जब हमने दस लोगों पर ट्रायल करके देखा था तो रिजल्ट अच्छा आ रहा था, पॉजिटिव आ रहा था, लेकिन जैसे ही हमने पूरे सैंपल पर अप्लाई किया तो वो रिजल्ट पॉजिटिव नहीं आ रहा। तो यहाँ पर ये कहेंगे कि सैम्पलिंग वैलिड नहीं है टेस्ट। तो सैम्पलिंग validity क्या हुई कि जब हम चार लोगों पर अप्लाई करके कुछ चीज़ देखते हैं और उसको हम जनरलाइज कर पाएँ, उसको हम सभी पर अप्लाई कर पाएँ, तो वो सैम्पलिंग validity कहलाएगी। इसके बाद नेक्स्ट आती है आइटम validity. आइटम्स क्या होती है? कंटेंट से रिलेटेड है। आपका कोई टेस्ट है, ठीक है, टेस्ट पेपर में चार क्वेश्चन आपको दिए हुए हैं, तो चार क्वेश्चन जो है वो आपके आइटम्स हैं, ठीक है, अलग अलग। अब वो वैलिड है कि नहीं है, आपसे आपकी अंडरस्टैंडिंग को, क्वालिटी को मेज़र करना है तो जो क्वेश्चंस पूछे जाएं वो डिस्क्रिप्टिव पूछे जाएंगे। अगर आपकी मेमोरी पावर को मेज़र करना है तो आपसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, आपसे ट्रू फॉल्स पूछे जाएंगे, आपसे फ्लफ्स पूछे जाएंगे, ताकि ये पता चल सके कि आपकी मेमोरी पावर कितनी तेज है। ठीक है, अगर ये हम ये चाहते हैं कि हम बच्चे की प्रैक्टिकल या एबिलिटी को मेज़र करना चाहते हैं, ठीक है, हम बच्चे की अप्लाई पावर को मेज़र करना चाहते हैं कि वो जो चीज़ समझ रहा है उसको रियल लाइफ में अप्लाई कर सकता है कि नहीं कर सकता। उसके लिए हम क्या करेंगे, टेस्ट में कुछ प्रैक्टिकल क्वेश्चंस दे देंगे रियल लाइफ से जुड़े हुए, ठीक है, जहाँ पर उसको वो नॉलेज अप्लाई करनी पड़े ताकि हमें पता चल सके कि वो रियल लाइफ में उस चीज़ को अप्लाई कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है। ठीक है, नेक्स्ट क्राइटेरिया रिलेटेड validity, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको मैं शॉर्ट में ही बता देती हूँ। क्राइटेरिया रिलेटेड यानी कि मानदंड रिलेटेड, हमारे कुछ नॉर्म्स होते हैं, हमारे कुछ पॉइंट ऑफ व्यू या मानदंड होते हैं। ठीक है, क्राइटेरिया आप सब जानते हैं क्या होते हैं, मानदंड क्या होते हैं। अब अगर आपका टेस्ट उन मानदंडों पर खरा उतरता है तो वो क्राइटेरिया रिलेटेड validity कहलाती है। तो इसमें यही है, इन सबको ज़्यादा डिटेल में करने की ज़रूरत नहीं है, नाम आप याद रख लेना, वही आपका काफ़ी रहेगा। अब अगर एग्जाम में आपका क्वेश्चन आता है, आप किस तरीके से करेंगे, आपने पहले टाइप्स ऑफ validity हेडिंग डाला, ठीक है, यहाँ पर टाइप्स ऑफ validity हेडिंग डाला, इसके बाद आप सभी टाइप्स को यहाँ पर मेंशन कर देंगे, कंटेंट हो गया, क्राइटेरिया रिलेटेड हो गया और आपका नेक्स्ट कंस्ट्रक्शन कंस्ट्रक्शन हो गया। ठीक है, इनके अंदर जो भी पार्ट्स है वो डिफाइन कर देंगे। आपने पूरा एक चार्ट पेपर शो कर दिया और सारे टाइप्स को मेंशन कर दिया। अब इनमें से जो टाइप आप एक्सप्लेन कर सकते हैं, जो टाइप आपको अच्छे से आते हैं, उन टाइप को हेडिंग डाली। जैसे यहाँ पर कंटेंट validity है, आपको अच्छे से पता है, तो अब आपने यहाँ पर फेस validity हेडिंग डाली और इसके अंदर अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कर दिया, इसका एग्जाम्पल दे दिया। नेक्स्ट डाली लॉजिकल, ठीक है, लॉजिकल उसके अंदर आपने एक्सप्लेन कर दिया, एग्जाम्पल दे दिया। अब आप यहाँ पर चाहे तीन टाइप्स को एक्सप्लेन करें, चाहे चार टाइप्स को, चाहे सारे टाइप्स को, ये आप पर डिपेंड करता है, कोई दिक्कत नहीं है, आपके मार्क्स नहीं कटेंगे। मेन बात यहाँ पर आती है कि आपने चार्ट पेपर पर सारे टाइप्स को जो है मेंशन कर दिया है। अब जब एग्जामिनर आपकी कॉपी चेक करेंगे तो यहाँ टाइप्स को ही देखकर, इस चार्ट पेपर को देखकर उनको पता चल जाएगा कि हाँ आप इनके बारे में जानते हैं। थोड़ा बहुत आगे आगे लिखा हुआ थोड़ा सा पढ़ेंगे स्टार्टिंग का, वो समझ जाएंगे कि हाँ आपको इसके बारे में पता है। तो ये चीज़ आप मत भूलिएगा, एक बहुत बढ़िया तरीका है अपने आंसर को इफेक्टिव बनाने का कि पहले सभी टाइप्स को मेंशन कर दो, जितने भी हैं नाम मेंशन कर दो, उसके बाद उनमें से चार पाँच तीन दो जितने भी आपको आते हैं उनको एक्सप्लेन कर दीजिए। ठीक है, तो नेक्स्ट अब आगे चलते हैं, factors affecting validity of a test. ऐसे कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो आपके टेस्ट की validity को अफेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, यानी कि कौन कौन सी ऐसी बातें हैं जिससे आपका टेस्ट वैलिड या इनवैलिड हो सकता है। सबसे पहले तो ऑब्जेक्टिव्स ऑफ मेजरमेंट्स, आप क्या मेज़र कर रहे हैं, आप मेज़र करने के पीछे आपका क्या ऑब्जेक्टिव है। आप बच्चे का अंडरस्टैंडिंग पावर को मेज़र कर रहे हैं, करना है, आपको बच्चे की मेमोरी पावर को मेज़र करना है, किस क्वालिटी को मेज़र करना है। आपके ऑब्जेक्टिव अगर क्लियर है तब आप उसके अकॉर्डिंग टेस्ट बनाएंगे तो आपका टेस्ट वैलिड रहेगा। अगर आपके माइंड में खुद ही क्लियर नहीं है कि आपको आ, किस क्वालिटी को मेज़र करना है, अगर आपको अपना उद्देश्य नहीं पता है, तब आपका टेस्ट बिल्कुल ही इनवैलिड होगा। क्यों? क्योंकि ऑब्जेक्टिव्स ही नहीं पता, आप मन जो मन क्वेश्चन आएगा आगे उस क्वेश्चन को रख देंगे, तो आप यही नहीं डिसाइड कर पाएंगे कि कौन सा क्वेश्चन रखना है कौन सा नहीं, आप डायरेक्ट सभी क्वेश्चन को रख देंगे तो आपका टेस्ट इनवैलिड कहलाएगा। नेक्स्ट है वेटेज गिवन टू कंटेंट। आपने b.ed का एग्जाम पेपर आता है, उसमें कुछ क्वेश्चन शॉर्ट आते हैं, कुछ क्वेश्चन लॉन्ग आते हैं, कुछ क्वेश्चन वेरी शॉर्ट आते हैं, ठीक है। लॉन्ग आंसर हमें पता है कि उसमें ज़्यादा मेहनत लगती है, अंडरस्टैंडिंग पावर समझेंगे, तो उसमें क्या हुआ, वो क्वेश्चन आठ मार्क्स का, एट मार्क्स का, ट्वेल्व मार्क्स का, सिक्सटीन मार्क्स का, इस तरीके से दिया जाता है। आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आते हैं जिसमें सिर्फ और सिर्फ मेमोरी पावर का यूज़ होता है, तब वो एक नंबर का, दो नंबर का आता है। तो ये होता है वेटेज गिवन टू कंटेंट। आपका जो भी कंटेंट है टेस्ट में उसको कितना वेटेज दिया जा रहा है, कौन सा क्वेश्चन कितने मार्क्स का है। अगर ये आपने अच्छे से मार्किंग करी तब आपका टेस्ट वैलिड रहेगा। अगर आपने ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को चार नंबर का रख दिया और सब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी कि जो पूरा लॉन्ग क्वेश्चन है उसको आपने दो नंबर का रखा, टेस्ट वैलिड नहीं है। टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस, आपने किस तरीके के क्वेश्चंस उसमें टेस्ट में दिए हैं। आपको अगर अंडरस्टैंडिंग पावर को मेज़र करना है तो आप उसमें शॉर्ट क्वेश्चन या लॉन्ग क्वेश्चन देंगे। अगर मेमोरी पावर को मेज़र करना है तो आप उसमें वेरी शॉर्ट क्वेश्चन देंगे, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देंगे, ट्रू फॉल्स क्वेश्चन देंगे, ठीक है। अगर आपको बच्चों की अप्लाई पावर को देखना है कि बच्चे अप्लाई कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे, तो आप बच्चे को प्रैक्टिकल से रिलेटेड कुछ एक्सपेरिमेंटल क्वेश्चंस दे देंगे जिससे बच्चा एक्सपेरिमेंट कर पाए या प्रैक्टिकली अपना आंसर कर पाए, ठीक है। डिफ़िकल्टी लेवल ऑफ क्वेश्चंस, आप जो भी क्वेश्चन दे रहे हैं, ठीक है, उनका डिफ़िकल्टी लेवल एवरेज होना चाहिए। ना ही तो ऐसा हो कि बहुत ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन आपने दे दिया तो जो नॉर्मल स्टूडेंट्स होंगे वो उस क्वेश्चन को नहीं कर पाएंगे, टेस्ट वैलिड नहीं है, ठीक है। आप सिर्फ और सिर्फ इंटेलिजेंट बच्चों को थोड़ी टेस्ट ले रहे हैं, आप हर तरह के बच्चों को टेस्ट ले रहे हैं, तो उनके अकॉर्डिंग डिफ़िकल्टी लेवल होना चाहिए क्वेश्चंस का, ना बहुत ज़्यादा हार्ड ना बहुत ज़्यादा ईजी, एक एवरेज लेवल होना चाहिए। लैंग्वेज ऑफ टेस्ट आइटम, आप जो भी क्वेश्चंस पूछ रहे हैं उनकी लैंग्वेज जो है इजी होनी चाहिए, आ, स, आ, समझने लायक होनी चाहिए, अंडरस्टैंडेबल होना चाहिए। कई बार ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं कि यही नहीं पता चलता कि इस क्वेश्चन में एग्जैक्टली पूछा क्या गया है या वो पूछना क्या चाहते हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। लैंग्वेज बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए ताकि स्टूडेंट्स को पता चल सके कि उनसे क्या पूछा गया है। Length of the test, test की जो लेंथ है वो भी एवरेज होनी चाहिए, ना ही तो बहुत लॉन्ग टेस्ट बनाया जाए, बहुत ज़्यादा लंबा टेस्ट बना दिया, उसमें क्या होगा कि स्टार्टिंग में बच्चे करेंगे दो घंटा तीन घंटा बच्चे ने करा, उसके बाद बच्चे थक जाते हैं, तो बाद के क्वेश्चंस चाहे आते भी होंगे बच्चे के तो भी वो नहीं कर पाएगा क्योंकि वो थक चुका है, तो वो टेस्ट इनवैलिड है।
ठीक है, बच्चे ने आते हुए भी नहीं करा तो बच्चे की उस क्वालिटी को मेजर ही नहीं कर पाया। तो ना ही तो बिल्कुल ही कि दस मिनट का टेस्ट हुआ, ना ही बिल्कुल कि पाँच छः घंटे का टेस्ट हो गया। तो टेस्ट की लेंथ जो है वो भी ऑब्जेक्टिव्स के अकॉर्डिंग होनी चाहिए। ऐसा जैसे हम ये एक चीज़ और कह सकते हैं इसमें एग्जाम्पल कि आपको मेमोरी को मेज़र करना है बच्चों के कि बच्चे की मेमोरी पावर कितनी है। आपने दस क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव दे दिए और उसके लिए बच्चों को टाइम दे रहे हो एक घंटा, तो वो तो सोच सोच के कुछ ना कुछ आइडिया लगा के उनके पास बहुत सारे टाइम है, किसी न किसी तरीके से कर लेंगे, ठीक है। वहीं पर ही आपको descriptive long answer type question बच्चों को दिए और आपने उनको टाइम दे दिया दस मिनट, ठीक है, तो क्या होगा, बच्चों को आता है, बच्चे समझते हैं, करते हैं, लेकिन टाइम की कमी की वजह से उसको नहीं कर पाएंगे। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, जो लेंथ है टेस्ट की वो टाइम के अकॉर्डिंग और जो चीज़ मेजर करनी है उसके अकॉर्डिंग होनी चाहिए। तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जो कि आपकी validity को, टेस्ट के validity को अफेक्ट करते हैं। एग्जाम में जब क्वेश्चन आएगा तो इनको आप हेडिंग बनाएंगे और इसके अंदर जैसे मैंने एग्जाम्पल्स के साथ एक्सप्लेन किया है वैसे ही आप एक्सप्लेन करेंगे ताकि आपका आंसर लॉन्ग हो जाए, ठीक है। नेक्स्ट इसके बाद आता है methods of finding out the validity of a test. अब यहाँ पर मेन बात आती है कि किसी भी टेस्ट की validity को मेज़र करने के लिए या फाइंड आउट करने के लिए कौन-कौन से तरीके होते हैं। आप बुक में देखेंगे आपको फोर तरीके आपको दिए हुए हैं, simple correlation method, biserial correlation method, point biserial correlation method, tetrachoric correlation method. अब यहाँ पर आपको समझना होगा, काफ़ी सारे स्टूडेंट जो हैं कंफ्यूज्ड हैं कि इनमें सारे करें कैसे करें, कुछ भी समझ नहीं आ रहा है, इनमें कुछ क्वेश्चंस न्यूमेरिकल्स भी आपको देखने को मिल सकते हैं, वो किस तरीके से करें। तो यहाँ पर सिंपल से सिंपल एक तरीका है, यही जो मैंने अभी टाइप्स में बताया वो काम यहाँ पर आपको करना है कि आप मेथड्स ऑफ फाइंडिंग आउट लिखेंगे, आपने हेडिंग डाली मेथड्स, ठीक है, एक सेकेंड, आपने हेडिंग डाली मेथड्स, इसके अंदर आपने सभी मेथड्स को मेंशन कर दिया। अब उसके अंदर इन चारों में से जो भी मेथड आपको सबसे इजी या कंफर्टेबल लगता है उस मेथड की हेडिंग डालिए और उसके अंदर डिटेल से एक्सप्लेन कर दीजिए, बाकी एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। अलग से आपका क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा कि बाइसीरियल कोरिलेशन मेथड बताओ, नहीं, आपसे नहीं पूछा जाएगा कि सिंपल कोरिलेशन मेथड बताओ, नहीं, आपसे नॉर्मल क्वेश्चन ये आएगा कि validity से आप क्या समझते हैं, validity को एक्सप्लेन करो। तब उसमें ऑलरेडी इतना सारा कंटेंट हो चुका है, आपको तो सिर्फ चार से पाँच पेज लिखने हैं, बहुत पहले ही स्टार्टिंग में बहुत सारा कंटेंट हो चुका है। अगर आप मेथड्स को भी अलग-अलग सबको लिखेंगे तो कंटेंट ओवर हो जाएगा, ठीक है, उसकी ज़रूरत नहीं है, अलग से आपसे कोई भी मेथड नहीं पूछा जाएगा। हाँ, सिंपल कोरिलेशन मेथड इसमें इंपॉर्टेंट है, इसका सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूला आपसे वेरी शॉर्ट में पूछा जा सकता है। वेरी शॉर्ट में आपसे क्वेश्चन आ सकता है कि सिंपल कोरिलेशन मेथड का फॉर्मूला बताइए, ठीक है, बाकी इससे अलग किसी भी तरीके का कोई क्वेश्चन नहीं आएगा मेथड पर बेस्ड। तो ये तो आप पर डिपेंड करता है, आपको चारों में से जो इजी लगे वो आप वहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। रही बात न्यूमेरिकल पोर्शन की, इससे न्यूमेरिकल नहीं पूछे जाएंगे। आपको कोई क्वेश्चन देकर ये नहीं कहा जाएगा कि इसकी validity को मेजर करो, नहीं, कुछ न्यूमेरिकल पोर्शन नहीं आएंगे, सिर्फ थियोरेटिकल। अब यहाँ पर जैसे मैंने कहा कि कोई भी आप एक टेस्ट का मेथड जो है उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं, तो इसमें हम सिंपल कोरिलेशन मेथड को मैंने यहाँ पर किया है। इसको इसलिए लिया है क्योंकि एक तो ये सभी में इम्पोर्टेंट है, दूसरी चीज़ सिंपल कोरिलेशन मेथड का जो ये फॉर्मूला है ये आपका आगे भी काम आएगा, Reliability में, ऑब्जेक्टिविटी में, उन सब में भी जो फॉर्मूले हैं वो सिमिलर है, काफ़ी हद तक सेम सेम है, तो आपको अलग अलग फॉर्मूले याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ज़्यादा कंफ्यूजन नहीं होगी, क्योंकि फॉर्मूले जो है तीनों चारों में बिल्कुल सिमिलर से रहेंगे, थोड़ा बहुत डिफरेंस रहेगा। ईजीली आपको एक फॉर्मूला याद करेंगे आपको सारा याद हो जाएगा, तो अलग अलग फॉर्मूला याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसीलिए मैंने यहाँ पर ये सिंपल कोरिलेशन मेथड लिखा है। आपने सिंपल कोरिलेशन मेथड हेडिंग डाली, इसमें आपको कुछ तरीका वगैरह तो कुछ डिटेल में एक्सप्लेन नहीं करना है, ठीक है, ना ही कोई न्यूमेरिकल आएगा। इसमें क्या करना है, आपको डायरेक्ट फॉर्मूला लिखना है ये, ठीक है। अब फॉर्मूले में ये जो मैंने नीचे मेंशन की हुई है हर एक यूनिट्स को कि एन का मतलब क्या है, एस का क्या मतलब है, एक्स का क्या मतलब है, वाई का क्या मतलब है, ये आप लिखेंगे। इसके बाद ये लाइन ज़रूर लिखेंगे आप, when the value of coefficient of correlation is high the and positive the validity level of test is high. मतलब जो ये आर आपका आया है, जो आर आया है ये अगर पॉजिटिव है, ठीक है, तो जो टेस्ट है वो वैलिड है, ठीक है, और जितना ज़्यादा हाई जाएगा उतना ही ज़्यादा टेस्ट वैलिड होगा, जितना ज़्यादा लो रहेगा उतना टेस्ट कम वैलिड रहेगा, और अगर नेगेटिव में चली गई वैल्यू तो टेस्ट इनवैलिड हो जाता है। ये बात आप जो है थोड़ा सा याद रखेंगे अच्छी तरीके से कि अगर आर की वैल्यू, यहाँ पर मैं लिख देती हूँ, अगर आर की वैल्यू पॉजिटिव है तो टेस्ट वैलिड है, ठीक है, वैलिड। अगर नेगेटिव है तो टेस्ट इनवैलिड है। जितनी ज़्यादा हाई वैल्यू होगी उतना ज़्यादा हाई validity भी उतनी ज़्यादा होगी, और जितनी नेगेटिविटी में जितनी कम जाएगी उतनी ज़्यादा इनवैलिड होगा टेस्ट, ठीक है। तो ये आप चीज़ को लिखना है, सिर्फ और सिर्फ इतनी ही बात इसमें लिखनी है, ज़्यादा कुछ भी लिखने की करने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी न्यूमेरिकल नहीं आएगा आपका, ठीक है। बाकी जो भी आपके बुक में लिखा हुआ है कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं, इसमें आपका इतना ही हो जाएगा। इससे रिलेटेड आपका सिर्फ क्वेश्चन ये आता है डायरेक्ट कि validity से आप क्या समझते हैं, इसको डिटेल में एक्सप्लेन करिए, ठीक है। तब आपको जो ऊपर से नीचे तक यहाँ तक कंटेंट कराया है वो सारा लिख देना है, आपका लॉन्ग आंसर, आंसर आराम से चार क्या पाँच से छः पेज का आराम से हो जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट आता है length of a test and a validity. किसी भी टेस्ट की validity को की लेंथ को मेज़र करने के लिए क्या करेंगे, तो उसके लिए एक फॉर्मूला है। इसमें भी कुछ अ, समझाना नहीं है या ना समझना है, सिर्फ और सिर्फ इस फॉर्मूले को लर्न करना है और इस फॉर्मूले को लिख देना है, ठीक है। अब नेक्स्ट मेन टॉपिक आता है measures of enhancing the validity of a test. अगर हम ये चाहते हैं कि किसी टेस्ट की validity को इम्प्रूव करना, टेस्ट की validity को बढ़ाना, तो क्या तरीके हो सकते हैं? तो वो फैक्टर जो टेस्ट की validity को अफेक्ट कर रहे थे उन्हीं फैक्टर्स को इम्प्रूव कर दो, आपकी validity ऑटोमेटिकली बढ़ जाएगी।
जैसे अगर आपको अपने मार्क्स बढ़ाने हैं, इम्प्रूव करने हैं, तो आप अपनी कमियां ढूंढते हैं कि क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या नेगेटिव पॉइंट्स हैं, उन नेगेटिव पॉइंट्स को ख़त्म करने की कोशिश करते हैं, ऑटोमेटिकली आपकी परफॉर्मेंस इंक्रीज हो जाती है। तो सेम काम यहाँ पर करना है, ठीक है। जो validity टेस्ट को फैक्टर को अफेक्ट कर रहे हैं उन फैक्टर्स को ख़त्म करने की कोशिश करनी है या उनको इम्प्रूव करने की कोशिश करनी है। जैसे अपना एम्स ऑब्जेक्टिव बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, ठीक है, जो भी आप वेटेज दे रहे हैं वो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, सही होना चाहिए, डिफ़िकल्टी लेवल बिल्कुल सही होना चाहिए, क्वेश्चन की लैंग्वेज जो है सिंपल होनी चाहिए, ठीक है, मीनिंग सिंपल होना चाहिए, लेंथ जो है रिक्वायर्ड होनी चाहिए, जितनी रिक्वायर्ड है उतनी होनी चाहिए, ना ज़्यादा छोटा ना ज़्यादा बड़ा होना चाहिए। इंस्ट्रक्शंस क्लियरली दी जानी चाहिए टेस्ट में, ताकि बच्चों को क्लियरली पता चल जाए कि हाँ इनमें से पाँच में से चार करने हैं, इनमें दो करने हैं, किसमें तीन करने हैं, किस क्वेश्चन को कितने शब्दों में लिखना है, वो सारे इंस्ट्रक्शंस क्लियरली दी जानी चाहिए ताकि किसी तरीके का कोई डाउट ना रहे। नेक्स्ट अब बढ़ते हैं हम Reliability पे, यानी कि विश्वसनीयता क्या होती है आपकी, ठीक है। विश्वसनीयता यानी कि Reliability. Reliability क्या होती है कि मान लीजिए आज आपका मैथ्स में टेस्ट हुआ, ठीक है, आज आपके मैथ्स में टेस्ट हुआ और आपके मार्क्स आए सेवेंटी अबव हंड्रेड, ठीक है, हंड्रेड में से सेवेंटी मार्क्स आए। एक हफ्ते बाद फिर से आपका मैथ्स में टेस्ट हुआ और आपके मार्क्स रह जाते हैं थर्टी आउट ऑफ हंड्रेड, या फिर आपके मार्क्स आते हैं नाइन्टी आउट ऑफ हंड्रेड, तो क्या कहलाएगा, टेस्ट रिलायबल नहीं है। अगर आपका आज टेस्ट हुआ आपके मार्क्स है सेवेंटी, एक हफ्ते बाद हुआ आपके मार्क्स आते हैं सेवेंटी फाइव या sixty five, sixty seven, sixty eight, मतलब सेवेंटी के आसपास है, तो कहेंगे टेस्ट रिलायबल है। मतलब क्या हुआ कि अगर आप टेस्ट आज ले उसके बाद रिपीट कर रहे हैं, दो दिन बाद ले रहे हैं या दस दिन बाद ले रहे हैं, तो टेस्ट की मार्किंग में या कहें तो टेस्ट के रिजल्ट में ज़्यादा अंतर नहीं आना चाहिए। थोड़ा बहुत अंतर नॉर्मल है, हम ये नहीं कह सकते बिल्कुल भी अंतर नहीं आएगा। अगर आज आपके दस मार्क्स आए तो कल को भी दस ही मार्क्स आएंगे, ऐसा ज़रूरी नहीं है, ठीक है। आप उसमें इम्प्रूव भी कर सकते हैं, आप में इम्प्रूवमेंट भी आ सकता है, हो सकता है आप चीज़ों को इग्नोर भी कर दें कुछ चीज़ों को, लेकिन बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं आना चाहिए, ठीक है। जितना डिफरेंस जितना कम होगा टेस्ट उतना ही ज़्यादा रिलायबल होगा। आपके रिजल्ट में बार बार रिजल्ट लेने के बाद भी, सॉरी, बार बार टेस्ट लेने के बाद आपके रिजल्ट में डिफरेंस जितना कम रहेगा आपका टेस्ट उतना ही ज़्यादा रिलायबल कहलाएगा। एग्जाम्पल मैंने आपको दे दिया है कि अगर आपका आज कोई टेस्ट हो रहा है और आज क्या आज आपके सत्तर परसेंट आ रहे हैं और चार दिन बाद आपका टेस्ट लिया जाए और आपका पैंतीस परसेंट नंबर आए, मतलब टेस्ट रिलायबल नहीं है। कहीं ना कहीं दो सिचुएशंस यहाँ पर आती है, या तो आपका जब सत्तर परसेंट नंबर आए टेस्ट बहुत ज़्यादा ईजी दे दिया था, ठीक है, ज़रूरत से ज़्यादा ईजी था कि आपने ईजिली आराम से कर लिया। जब आपके पैंतीस परसेंट मार्क्स आए उस टाइम पर आपका टेस्ट तो जो था वो बहुत ज़्यादा हार्ड था, लेवल बहुत ज़्यादा हार्ड था, ये सिचुएशंस हो सकती है, तो मतलब टेस्ट रिलायबल नहीं है। इसका एक एग्जाम्पल और हो सकता है, आपने देखा होगा अक्सर क्या होता है कि चीटिंग को रोकने के लिए सेट बनाए जाते हैं पेपर्स के, ठीक है। और नॉर्मली सी टेट वगैरह में कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हर एक में ऐसा होता है कि चार पांच सेट्स बने होते हैं पी डी एफ करके या A B C D E करके। उसमें क्या होता है, हर बच्चे को अलग अलग सेट मिल रहा है, हर बच्चे के पास सेट अलग अलग आ रहा है, क्वेश्चंस अलग अलग आ रहे हैं, ताकि उनमें आपस में चीटिंग ना हो सके, ठीक है। अब एक बच्चा है रोहित, रोहित जब सेट ए को करता है उसके मार्क्स आते हैं सेवेंटी परसेंट, और जब सेट बी को कर रहा है उसके मार्क्स आ रहे हैं फिफ्टी परसेंट, सिक्सटी परसेंट, या उसके मार्क्स आ रहे हैं नाइन्टी परसेंट। मतलब टेस्ट रिलायबल नहीं है। एक टेस्ट बहुत ज़्यादा ईजी है, दूसरा टेस्ट बहुत ज़्यादा हार्ड है, ठीक है। वहीं पर ही अगर बच्चे ने टेस्ट सेट ए किया उसके मार्क्स सिक्सटी आए, सेट बी किया उसके मार्क्स सिक्सटी टू आ गए, सिक्सटी फाइव आ गए, मतलब कोई दिक्कत नहीं है, टेस्ट रिलायबल है। थोड़ा बहुत दो चार परसेंट का डिफरेंस हो जाता है या पाँच दस डिफरेंस हो जाता है, क्यों? क्योंकि हो सकता है कोई एक दो क्वेश्चन हो जो उसमें बच्चे को ना आता हो, लेकिन ज़्यादा डिफरेंस नहीं होना चाहिए। तो ये जो मार्किंग का रिजल्ट का डिफरेंस जितना कम होगा टेस्ट उतना ही ज़्यादा रिलायबल होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस डायग्राम में आप देख सकते हैं टेस्ट जितनी भी बार लिए गए हैं सबकी मार्किंग जो है क्या है, आसपास है, ठीक है, रिजल्ट जो है आसपास है, मतलब टेस्ट रिलायबल है। अब अगर ये पूछा जाए कि टेस्ट इस तरीके से रिजल्ट आ रहा है, टेस्ट वैलिड है कि नहीं है, तो हम ये कहेंगे टेस्ट जो है इनवैलिड है। validity में भी यहाँ पर आपको क्लियर हो गया, यहाँ टेस्ट इनवैलिड है लेकिन रिलायबल है, ठीक है। मार्किंग रिजल्ट में ज़्यादा डिफरेंस नहीं आ रहा है बच्चों के, चाहे आज ले लो टेस्ट, चाहे एक हफ्ते बाद ले लो, चाहे चार दिन बाद ले लो, चाहे दस दिन बाद ले लो, लेकिन इनवैलिड है क्योंकि जो ऑब्जेक्टिव हमारा था उसको वो फुलफिल नहीं कर पा रहा है। तो यहाँ पर हम डायग्राम से देख के कह सकते हैं कि टेस्ट इनवैलिड है लेकिन रिलायबल है। अब नेक्स्ट सेम इसी में ही validity की तरह सेम ही सारे के सारे सब टॉपिक्स इसमें है। validity क्लियर हो गई, आगे की चीज़ें अपने आप क्लियर हो जाएंगी। Methods of finding out reliability of a test, validity की तरह इसमें भी आपके छः सात जो है तरीके हैं, मेथड्स हैं, इन सबको आप मेंशन कर देंगे जब भी एग्जाम में आएगा, और इनमें से जो आपको अच्छी तरीके से आता हो उसको आप एक्सप्लेन कर देंगे या उसका फॉर्मूला लिख देंगे। इसमें हम टेस्ट रीटेस्ट मेथड को लेंगे, ठीक है, और इसका आपका फॉर्मूला ये रहा, इसको आप याद कर देंगे, याद करेंगे क्योंकि इनमें तो याद ही करना है, समझना कुछ नहीं है। यहाँ आप एक चीज़ देख सकते हैं कि ये फॉर्मूला आपका reliability का मैंने लिया, ठीक है, validity का मैंने यहाँ पर ये लिया था। तो फॉर्मूले जो है काफ़ी हद तक सिमिलर है, छोटा मोटा डिफरेंस है इनमें, तो वो आप इजीली देखकर आपको अलग अलग याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यही रीज़न है कि मैंने ये दोनों टेस्ट लिए, एक तो ये कि आपको अलग अलग याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, और इनमें से यही टेस्ट है जो कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। इन्हें वेरी शॉर्ट में सिर्फ फॉर्मूले पूछ लिए जा सकते हैं इनकी, बाकी इनसे अलग कोई क्वेश्चन आपका मेथड पर नहीं आता है, न्यूमेरिकल नहीं आएगा। फैक्टर्स अफेक्टिंग reliability, ऐसे कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो आपकी reliability को अफेक्ट करते हैं। लेंथ ऑफ द टेस्ट, हो सकता है टेस्ट की लेंथ बहुत ज़्यादा बड़ी हो गई, स्टार्टिंग के क्वेश्चन बच्चे ने कर लिए, बाद के क्वेश्चन में वो बच्चे को आलस आ गया या बच्चा थक गया, बच्चा जानते हुए भी उसको मैं मिस्टेक कर देता है, ठीक है। Discriminating powers of the test, परीक्षण की विभेदन क्षमता, डिस्क्रिमिनेटिंग पावर, इसको आप थोड़ा सा समझेंगे डिस्क्रिमिनेटिंग पावर क्या होती है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि मान लीजिए आपके क्लास में दस बच्चे हैं, पंद्रह बच्चे हैं, ठीक है। अब पंद्रह बच्चों की जो एबिलिटीज़ होगी वो अलग अलग होगी। अगर वो टेस्ट उन अलग अलग एबिलिटीज़ को डिस्क्रिमिनेट कर पा रहा है, अलग अलग बता पा रहा है कि हाँ आपकी क्लास में ये बच्चा इंटेलिजेंट है, ये बच्चा एवरेज है, ये बच्चा नॉर्मल है, ये बच्चा बहुत ज़्यादा डल है, तो मतलब टेस्ट की जो है डिस्क्रिमिनेट कर पा रहा है टेस्ट। अगर वो ये नहीं बता पा रहा है कि कौन बच्चा इंटेलिजेंट है कौन नहीं, सभी बच्चे जो है क्या है एक साथ नंबर लेकर आ रहे हैं, तो मतलब टेस्ट की डिस्क्रिमिनेटिंग पावर अच्छी नहीं है, ठीक है। Level of difficulty of the test, test की डिफिकल्टी लेवल नॉर्मल होनी चाहिए। Objectivity of the test, test objective होगा। यहाँ पर एक चीज़ यहाँ पर आप कह सकते हैं ऑब्जेक्टिविटी, टेस्ट अगर ऑब्जेक्टिव होता है, अगर आपसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो टेस्ट ज़्यादा रिलायबल होगा, ठीक है। वो क्यों होगा टेस्ट ज़्यादा रिलायबल? कि उसमें ज़्यादा सोचने की, अपना माइंड लगाने की ज़रूरत नहीं होती, उसमें मेमोरी पावर है, आपने रट लिया, याद कर लिया, दस दिन बाद भी आपके मार्क्स जो है ज़्यादातर सेम रहेंगे, ठीक है। तो ये आप फैक्टर्स हैं। अगर कोई कहे कि Reliability को कैसे इंप्रूव कर सकते हैं, कैसे इनहेंस कर सकते हैं, तो इन्हीं को ही इंप्रूव करके आपकी Reliability इनहेंस हो जाएगी। लेंथ ऑफ टेस्ट, ये आप फॉर्मूला याद करेंगे इसका, ठीक है। मेथड्स ऑफ इनहेंसिंग, ये रहा, देखिए, pays special attention to those factors which are necessary for the reliability of a test. वो फैक्टर जो कि किसी भी टेस्ट की Reliability के लिए ज़रूरी है उन पर फोकस करो, उनको इम्प्रूव करने की कोशिश करो। और वो फैक्टर्स जो कि आपकी Reliability को ख़त्म करते हैं उनको कंट्रोल कर, करो, उनको ख़त्म करने की कोशिश करो। अब यहाँ पर आपको एक डायग्राम मैं दिखाना चाहूँगी जिसमें आपको validity और Reliability और ज़्यादा क्लियर हो जाएगी। यहाँ पर आपको तीन डायग्राम दिख रहे होंगे। फर्स्ट डायग्राम में यहाँ पर आपको दिख पा रहा है कि जो टेस्ट है वो रिलायबल तो है क्योंकि मार्किंग जो है आसपास है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है मार्किंग में, लेकिन वैलिड नहीं है क्योंकि जो आपका उद्देश्य था, जो आपका एम था, उसको पूरा नहीं कर पा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर फर्स्ट डायग्राम को देख के पता चल रहा है कि जो भी टेस्ट है वो वैलिड नहीं है लेकिन रिलायबल है। सेकंड को अगर हम देखते हैं तो टेस्ट वैलिड है क्योंकि जो उद्देश्य है उसको पूरा अच्छी तरीके से कर पा रहा है, ठीक है, और रिलायबल भी है, ठीक है। इसमें हम कह सकते हैं रिलायबल भी है क्योंकि मार्किंग जो है आसपास है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। तो इस डायग्राम को हम देख के कहेंगे कि टेस्ट वैलिड भी है और टेस्ट रिलायबल भी है। अगर हम इसको देखते हैं तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि टेस्ट ना ही तो वैलिड है क्योंकि ऑब्जेक्टिव को पूरा नहीं कर पा रहे, और ना ही रिलायबल है क्योंकि डिफरेंस जो है बहुत ज़्यादा आ रहा है, ठीक है, डिफरेंस जो है वो बहुत ज़्यादा आ रहा है।
मतलब टेस्ट रिलायबल भी नहीं है और वैलिड भी नहीं है। ये चीज़ यहाँ पर क्लियर हो गई होगी। उम्मीद है आपको validity reliability दोनों क्लियर हो गई होगी। लेक्चर ज़्यादा बड़ा हो गया है, इसीलिए आज की इस वीडियो में हम यहीं तक रखेंगे। नेक्स्ट आने वाली वीडियो में हम ऑब्जेक्टिविटी और नॉर्म्स उन दोनों चीज़ों को देखेंगे। साथ ही साथ फर्स्ट यूनिट से हमारे कुछ क्वेश्चंस रह गए हैं टेस्ट असेसमेंट से रिलेटेड, जिसमें आपका C G P A, C B C S, तो उनको भी हम आने वाली वीडियोस में कवर करेंगे। अगर आप इस सीरीज़ को कंटिन्यू करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा और, और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मेंबर्स जो हैं हमारे साथ जुड़ सके और इन वीडियोस से बेनिफिट ले सके। आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आने वाली वीडियो में। आज के लिए धन्यवाद।